इस वीडियो में ना Home loan से जुड़े हुए जितने भी सवाल बनेंगे ना उन सभी के जवाब मैं आपको दूंगा। जैसे कि उदाहरण के तौर पे हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे। पहले हम डिस्कस करेंगे, मान लो कोई सैलरीड क्लास है, कोई व्यक्ति अगर कहीं पे जॉब करता है तो उसके लिए अगर उसे Home loan चाहिए तो उसका क्या प्रोसेस है। ऐसी अगर मान लो कोई सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद का बिजनेस करता है, उस केस में अगर उसे एक तरह से Home loan चाहिए तो उसके लिए क्या प्रोसेस है। Home loan के अंदर सैंक्शन लेटर क्या होता है और ये सैंक्शन लेटर कितने टाइम के लिए वैलिड होता है। अच्छा, जब हम Home loan लेते हैं तो बैंक एक तरह से बहुत ज्यादा क्रॉस सेलिंग करते हैं कि जी आपको अपने लिए एक इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, तो ये इंश्योरेंस लेना चाहिए या इससे मतलब अगर आपके पास पहले से है तो इससे कैसे बचा जा सकता है। अच्छा, इसके साथ साथ ये Home loan बैंक से कैसे लेना है, ये पूरा प्रोसेस तो मैं आपको समझाऊंगा ही समझाऊंगा। इसके साथ साथ मान लो आप कोई भी प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो अपने लिए, ठीक है, प्लॉट हो, फ्लैट हो या फिर अपने लिए कोई घर परचेज कर रहे हो, ठीक है, बना बनाया, उसका क्या प्रोसेस है। मतलब उसका इनिशियली जैसे होता है ना कि हमने किसी ब्रोकर को पकड़ा, उसको हमने बयाना दे दिया, ठीक है जी, मतलब टोकन मनी दी, बयाना दे दिया, एनओसी निकलवा ली, अंत में जाकर के रजिस्ट्री हो गई, रजिस्ट्री के बाद चेंज ऑफ ओनरशिप से लेकर के पीटीएम यानी परमिशन टू मॉर्टगेज, ये भी सारा का सारा प्रोसेस बिल्कुल आसान भाषा में मैं आपको समझाऊंगा। यानी पहला वीडियो है हमारा ये, ठीक है, लेकिन Home loan का ये पूरा वीडियो देखने के बाद ना मतलब आपको, आप 20 लोगों को सलाह दे दोगे कि Home loan कैसे मिलता है, ब्रोकर कैसे काम करते हैं, या किसी को कोई प्रॉपर्टी परचेज करनी है तो उसका पूरा का पूरा क्या प्रोसेस होता है, ठीक है जी। अब मैं एक बार इस पेज को ना एक ब्लैंक पेज ले लेता हूं ताकि मैं आसानी से आपको बिल्कुल आसान और सरल भाषा में, बिल्कुल चीजें सब आसान होती हैं, बस उसको ना कोई आसान भाषा में समझाने वाला मिलना चाहिए, ठीक है जी। अब मान लो एक मैं अपना ही एग्जाम्पल लेके चलता हूं, ठीक है जी, कि मान लो ये मैं हूं, ठीक है, और मेरे पास आज की तारीख में लेट सपोज मैं मान लेता हूं, एक एग्जाम्पल ले लेता हूं कि 40 लाख रुपए पड़े, ठीक है जी। अब हो सकता है ये मेरे पास कैश पड़ा हो, हो सकता है मेरे पास एफडी की फॉर्म में पड़े हो, यानी ऑल टुगेदर मेरे पास चालीस लाख रुपए चा-, चालीस लाख रुपए खुद के पड़े हैं और मैं चाहता हूं अपने लिए कोई भी एक बना बनाया घर लेना चाहता हूं, मैं एक प्रॉपर्टी परचेज करना चाहता हूं, ठीक है जी। अब सबसे पहला काम मेरे को क्या करना होगा, मैं यहां स्टेप बाय स्टेप लिख के चलता हूं। सबसे पहला काम तो मेरे को बैंक में जाना है, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूं कि 40 लाख रुपए में मेरे को कोई अच्छी प्रॉपर्टी मिलेगी नहीं, तो मैं ये सोच रहा हूं कि मेरे को एक Home loan लेना पड़ेगा। Home loan मेरे को बस एक बार पता चल जाए कि मैक्सिमम कितने का मिल सकता है, फिर 40 लाख रुपए तो मेरे पास पड़े ही पड़े हैं, फिर मैं देख लूंगा कि मेरा बजट कितना बनता है, फिर प्रॉपर्टी ढूंढनी शुरू करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बैंक में जाऊंगा जिसमें भी मेरा मन है। अब आप इस पूरे के पूरे कोर्स में हम किसी का भी कुछ प्रमोशन नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब एक बैंकिंग को समझने की कोशिश करेंगे, कोई पेड प्रमोशन किसी भी चीज का नहीं रहेगा, किसी भी बैंक का हम फेवर नहीं करेंगे, आपकी मर्जी है। हम एक एग्जाम्पल लेके चलेंगे, मैं किसी भी बैंक में चला जाता हूँ, ठीक है, जो उनसा बैंक आपको अच्छा लगता है आप उसमें चले गए। आपने कहा कि ठीक है, मान लो आप सैलरीड क्लास हो या सेल्फ एम्प्लॉयड हो, जो भी हो, सैलरीड क्लास हो तो अपना फॉर्म 16, अपनी आईटीआर, सैलरी स्लिप्स ये दिखानी पड़ेगी।
सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो अपनी प्रॉफिट एंड लॉस टेबल आपको जो है आप पिछले तीन साल की आईटीआर वगैरह वगैरह जो भी है वो आपको दिखाना पड़ेगा। मतलब कहने का भाव ये है कि आप बैंक में गए और मैं मान के चल रहा हूं, अपना केस ले रहा हूं, तो मैं मान के चल रहा हूं कि मैं बैंक में गया और बैंक ने ये कहा कि जी आप सत्तर लाख रुपए के लोन के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है। इसके बदले मतलब वो प्रोसेस होएगा, बैंक वेरीफाई करेगा, मान लो आप सैलरीड हो तो बैंक क्या करेगा कि आपने कहा कि मेरे को Home loan चाहिए, सैलरीड का एग्जाम्पल बता रहा हूँ, तो बैंक का वो पूछेगा कि आप कहाँ जॉब करते हो, तो जहाँ पे भी आप कहोगे मैं जॉब करता हूँ, वो उस जगह पे बैंक का एक एम्प्लॉय जाएगा, आपके ऑफिस को विजिट करेगा, देखेगा कि हाँ ठीक है आप जॉब कर रहे हो। जो आप घर का एड्रेस दोगे वो घर पे भी आएगा देखने के लिए कि हाँ जी ये बंदे का घर खुद का है, रेंटेड है, जो भी है। खुद का बिजनेस कर रहे हो तो जो भी आपका जहाँ पे बिजनेस है तो उस केस में वहाँ पे बैंक विजिट करेगा। मतलब ऑल टुगेदर फिर आपके पैन कार्ड से फेच करेगा कि आप एलिजिबल हो Home loan के लिए कि नहीं हो। मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरे को बैंक ये कह रहा है कि जी सत्तर लाख रुपए के लोन के लिए आप एलिजिबल हो। इसके बदले में पहला काम बैंक क्या करेगा, मेरे को एक सैंक्शन लेटर बना के देगा। सबसे पहला काम यही है। सबसे पहले जब भी हम प्रॉपर्टी परचेज करते हैं तो पहले मैं देखूंगा कि मेरे पास खुद का पैसा कितना है। जैसे मैं मान के चल रहा हूं मेरे पास एफडी, म्यूचुअल फंड जो भी है, मैं उसको तोड़ के ऑल टुगेदर मैं चालीस लाख रुपए का तो जुगाड़ कर सकता हूं। फिर मैं चाह रहा हूं कि बैंक से मेरे को लोन मिल जाए, पर पता तो हो कि कितने का लोन मिलेगा। उसके लिए मैं बैंक में Home loan के लिए अप्लाई करूंगा, चाहे मैं ऑनलाइन अप्लाई कर लूं, चाहे मैं बैंक विजिट करके अप्लाई कर लूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने बैंक से Home loan के लिए अप्लाई कर लिया और बैंक ने कहा कि जी आप सत्तर लाख के लोन के लिए एलिजिबल हो, ठीक है जी। बैंक ने मेरे को इसके बदले में एक सैंक्शन लेटर बना के दे दिया कि जहां पे मेरा नाम लिखा होगा, जहां पे लिखा होगा कि हम इस rate of interest पे आपको Home loan दे रहे हैं, जहां लिखा होगा कि मैक्सिमम इतनी अमाउंट के लिए हम आपको Home loan ले रहे, दे रहे हैं। और ये सैंक्शन लेटर अगले छह महीनों के लिए वैलिड होता है। मतलब जो भी rate of interest आपको नेगोशिएट करने हैं, मान लो सपोज करो बैंक कह रहा है हम नाइन परसेंट पे देंगे, आप अभी ही नेगोशिएट कर लो कि भाई मेरे को दूसरा बैंक तो साढ़े आठ परसेंट पे दे रहा है, आप नाइन परसेंट पे दे रहे हो। तो जब आपको सैंक्शन लेटर मिल गया तो उसी वक्त आप बैंक से नेगोशिएट कर लो, बैंक उस टाइम पे नेगोशिएट कर भी देगा, ठीक है। चलो जो भी हमें सैंक्शन लेटर मिला ये छह महीनों के लिए वैलिड है। मान लो आज अगर सपोज करो जनवरी का महीना चल रहा है तो ये जून तक के लिए वैलिड है मेरे पास पूरा का पूरा, मैं इसके अंदर कोई भी बदलाव नहीं किए जाएंगे, ना rate of interest में ना कुछ भी, ठीक है। जो भी होगा ये अगले छह महीनों के लिए वैलिड रहेगा। अब मेरे पास मेरा बजट बन गया, यानी सत्तर लाख रुपए बैंक देने के लिए तैयार है, चालीस लाख रुपए मेरे पास पड़े हैं, यानी मेरा बजट बन गया एक करोड़ दस लाख रुपए का, ठीक है जी। अब मुझे पता चल गया मेरे पास एक करोड़ दस लाख रुपए का बजट है। अब मैं प्रॉपर्टी ढूंढनी शुरू करूंगा, ठीक है जी। अब दूसरा स्टेप क्या है, हम प्रॉपर्टी ढूंढनी शुरू करेंगे, ठीक है जी। अब मान के चलता हूं कि मेरे को अपने शहर में ये वाला घर पसंद आ गया कि जी ये वाला घर मेरे को पसंद है। ऑब्वियस सी बात है कि मैं किसी ना किसी ब्रोकर के जरिए ही प्रॉपर्टी को ढूंढ रहा हूँ। नाइन्टी नाइन परसेंट लोग ऐसे ही ढूंढते हैं, कई लोग डायरेक्ट भी जो सेलर होता है उससे बात कर लेते हैं, वो डिपेंड करते हैं। मान लो मैं मान के चल रहा हूं मैं ब्रोकर से ढूंढ रहा हूं, तो मैंने कहा कि जी ये वाला घर मेरे को पसंद आ गया। ब्रोकर ने कहा कि ये तो जी सवा करोड़ का है, one point two five C R का है, तो हमने नेगोशिएट किया और हमने कहा कि वन पॉइंट वन जीरो करोड़ में आप डील सेटल करो, जो भी है वो नेगोशिएट आपने कर लिया और डील मैं मान के चल रहा हूं कि एक करोड़ दस लाख रुपए में मेरे को ये प्रॉपर्टी समझ आ गई, ठीक है जी।
पहला स्टेप मैं क्या करूंगा, अब मैं साथ साथ home loan का स्टेप तो बता ही रहा हूं, साथ साथ प्रॉपर्टी कैसे परचेज करते हैं, प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री, बयाना, वो सारी चीजें कैसे होती हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ समझाता चल रहा हूं, ठीक है, ताकि आपको बिल्कुल कंफ्यूजन ही ना हो, क्योंकि अल्टीमेटली खरीदना तो हमें घर है ना, घर, प्लॉट, फ्लैट जो भी खरीदना है, खरीदनी तो प्रॉपर्टी है, तो उसके भी तो स्टेप्स आपको पता होने चाहिए। कौन सा भारत में हर व्यक्ति हर रोज ही प्रॉपर्टी खरीद रहा है, नाइनटी नाइन परसेंट लोगों को नहीं पता होता कि वो बस ब्रोकर के सहारे ही उनकी जिंदगी चल रही होती है। ब्रोकर कई बार फ्रॉड भी कर देते हैं बीच में। आपको क्या लग रहा है कि सारे के सारे ब्रोकर कोई दूध के दूल्हे थोड़ी हैं, वो भी फ्रॉड कर देते हैं। तो इसीलिए मैं आपको दोनों चीजें बता रहा हूं, बैंक का home loan का प्रोसेस भी साथ साथ बता रहा हूं और प्रॉपर्टी परचेज कैसे करते हैं वो भी साथ साथ लेके चल रहा हूं, ठीक है जी। तो पहला स्टेप, हम ब्रोकर को टोकन मनी दे देंगे, एक लाख रुपए देनी है एक लाख दे दो, दो लाख रुपए देनी है दो लाख रुपए दो। मान लो मैंने दो लाख रुपए उसको दे दिए, और ऐसी रफ होता है ये तो ट्रस्ट के ऊपर चलता है कि दो लाख रुपए दे दिए और ये वाला घर जो है हमें पसंद है, अब इस घर को आप किसी दूसरे व्यक्ति को मत बेचना, ठीक है, दो, दो लाख रुपए दे दिए। फिर इसके एक हफ्ते के बाद हम डेट रखते हैं बयाना की। बयाना यानी ये हम हिंदी में बोल देते हैं, अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग बोलते हैं। अगर इंग्लिश में बोलूं तो इसे हम बोलते हैं एग्रीमेंट टू सेल, ठीक है जी। अंग्रेजी में इसे आप एग्रीमेंट टू सेल, कहीं भी किसी भी स्टेट में किसी भी शहर में रहते हो, वहां पे जो भी तहसील होएगी, ठीक है, कोर्ट के साथ तहसील होती है ना, वहां चले जाना, वहां से आप बोल देना बयाना बोलते हो तो बयाना, लोकल भाषा में बयाना बोल देते हैं, इंग्लिश में हम इसे एग्रीमेंट टू सेल बोल देते हैं। ये आप निकलवा लेना। अब ये निकलवाएगा कौन? देखो एक तरफ कौन है, सेलर है जो बेच रहा है, एक तरफ आप हो, आप हो बायर, और बीच में हमने क्या रखा हुआ है, ब्रोकर को रखा हुआ है, ठीक है जी। अब ये जो एग्रीमेंट टू सेल है, कायदे से ये सेलर के मोबाइल फोन पे एक ओटीपी आएगा, यानी सेलर रिक्वेस्ट देगा तहसील में जाके कि मैं एक बयाना बनवाना चाहता हूं, क्योंकि बेचने वाला ही तो इच्छुक है ना कि मैं बेचना चाहता हूं। तो हमेशा कायदे से तो जो सेलर है ना उसके नाम से बयाने का कागज निकलवाना। बयाना, अब बयाने में भी क्या होते हैं ना, ब्रोकर होते हैं, ये भी एक तरह से कागज होता है, बयाना कुछ भी नहीं होता, ठीक है। अब ब्रोकर क्या कहेगा, अरे सर कुछ नहीं होता, सौ रुपए की स्टैम्प पेपर पे निकलवा लो, कुछ नहीं होता, हम बैठे हैं ना। आपको ये कहना भाई तू बैठा ही रह जाएगा, अगर कोई फ्रॉड हो गया ना तो आप बैठे ही रह जाओगे, आप कुछ करोगे नहीं। कायदे से आपको यहां पैसे बचाने ही नहीं है। अगर सेलर कहे ना कि यार सौ रुपए पे ही निकलवा लो, क्या फर्क पड़ता है, आप बायर हो, डर तो आपको लग रहा है ना, पैसे तो एक करोड़ दस लाख रुपए आपने देने हैं, बेचने वाला तो तभी ना साइन करेगा रजिस्ट्री के दिन जब उसको पैसे मिल जाएंगे, उसको क्या टेंशन है। बेचने वाले को कभी टेंशन नहीं होती, हमेशा टेंशन तो खरीदने वाले को होती है। आपको हमेशा देखो कायदे से कानून के हिसाब से जाओगे ना तो चार हजार रुपए का जो स्टैम्प पेपर है ना उसी के ऊपर ही आपने बयाना निकलवाना है। आपने किसी लालच में नहीं पड़ना कि सौ रुपए पे निकलवा लेता हूँ, थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज मेरे बच जाएंगे, नहीं। अगर कल को कोई फ्रॉड हुआ तो ये चार हज़ार रुपये का पेपर ही कोर्ट में वैलिड होता है कि यहाँ जी मैंने बयाना बनवाया था, सामने वाले ने प्रॉपर्टी मेरे नाम नहीं करी, आप एक्शन लो, और जो भी फिर वो ये ये चीज़ चलती है, कोर्ट इसको एक्सेप्ट करता है और आपके फेवर में ही केस आएगा। तो आपको यहाँ पैसे नहीं बचाने, आपने चार हज़ार रुपये की स्टैम्प पेपर के ऊपर ही बयाना लिखवाने। अब बयाने में लिखा क्या जाता है, बयाने में होता यह है कि जितने का भी आप परचेज कर रहे हो, जैसे हमारे केस में हम एक करोड़ दस लाख रुपए का परचेज कर रहे हैं। अब बहुत से लोग इसके अंदर क्या करते हैं, प्रॉपर्टी तो एक करोड़ दस लाख रुपए की परचेज कर रहे हैं, लेकिन रजिस्ट्री करवाएंगे सिर्फ पचास लाख रुपए की, चालीस लाख रुपए की, ठीक है। तो मैं अब वो चीज़ फिर यार अपने लेवल पे देख लेना, मैं वीडियो में बताता अच्छा नहीं लगता। मैं मान के चल रहा हूँ एक करोड़ दस लाख रुपए की प्रॉपर्टी है, हम कानून के साथ चल रहे हैं, कानून के हिसाब से चल रहे हैं, और हम रजिस्ट्री भी ईमानदारी से एक करोड़ दस लाख रुपए की ही करवा रहे हैं, ठीक है जी। तो जितने की रजिस्ट्री करवाते हैं ना, बयाने वाले दिन उसका पच्चीस परसेंट पैसा हम सेलर को दे देते हैं, ठीक है जी। तो बयाने वाले दिन जैसे अब मान लो दो लाख रुपए तो हम दे चुके हैं, वैसे पच्चीस परसेंट इसका कितना बना, साढ़े सत्ताईस लाख रुपए बना, दो लाख मैं दे चुका हूं, तो बयाने वाले दिन साढ़े पच्चीस लाख रुपए और मैं बेचने वाले को दूंगा। अब बयाने में क्या लिखा जाएगा, बयाने में लिखा जाएगा सेलर का नाम, बायर का नाम, ठीक है जी। उसमें लिखा जाएगा कि साढ़े सत्ताईस लाख रुपए मैंने इसको दे दिए हैं, किसको दे दिए, मतलब जो खरीदने वाला है उसने बेचने वाले को दे दिए। ये बयाने पे सब कुछ लिखा जाएगा, चार हजार की स्टैम्प पेपर पे लिखा जाएगा। वहां पे विटनेस का नाम भी लिखा जाएगा, जो भी ब्रोकर होगा उसका नाम लिख दिया जाएगा कि इसकी अगुवाई में दिए गए हैं। आप जो बेचने वाला है उसके पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर भी मेंशन करवाओ, ब्रोकर के पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर भी मेंशन करवाओ, क्योंकि कल को आप सिर्फ नाम लिखवा दोगे, पता लगे ये दोनों ही गायब हो गए, फिर इसको कहाँ ढूंढोगे। तो इन दोनों के पैन कार्ड और आधार कार्ड के नंबर लिखे जाएंगे, ये सब कुछ लिखा जाएगा। इसके अंदर ये भी लिखा जाएगा कि जी हम सिक्सटी डेज का टाइम रखते हैं, या फिर कोई फोर्टी फाइव डेज का टाइम रख लेता है कि जी पैंतालीस दिन के बाद हम रजिस्ट्री करवा लेंगे, यानी पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट करवा लेंगे। उसमें सब कुछ लिखा जाता है, एक एक चीज बयाने के अंदर लिखी जाती है। ये जो बयाने की कॉपी होएगी, जो सेलर होएगा वो भी इस पर साइन करेगा, जो बायर होगा वो भी इस पर साइन करेगा, और ये जो बयाने की कॉपी होएगी ना, ये आपको दे दी जाएगी जो प्रॉपर्टी खरीद रहा है, ठीक है जी, आपके पास रखी जाएगी। ये सबसे मजबूत एविडेंस है आपके पास कि आपने जो साढ़े सत्ताईस लाख रुपए उसको पकड़ाए ना, जो पच्चीस परसेंट पैसा आपने दे दिया है, ये उसका सबसे ठोस एविडेंस है कि आपने सामने वाले को एडवांस पैसे दे दिए, ठीक है जी। तो हमने बयाना लिखवा लिया, बहुत अच्छी बात है। बयाने के एक हफ्ते के बाद हम एनओसी निकलवाने जाएंगे। एनओसी यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। अभी बैंक का कोई रोल नहीं चल रहा, बैंक ने बस आपको एक सैंक्शन लेटर दे रखा है कि जी मैं सत्तर लाख रुपए देने के लिए तैयार हूं। कब तैयार हूं? अगर जो ये प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हो इसके अंदर डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए, इसके अंदर कोई विवाद नहीं होना चाहिए, इसकी मेरे को पिछले तेरह साल की प्रॉपर्टी चेन क्लियर चाहिए। बैंक हमेशा पिछले तेरह साल की प्रॉपर्टी चेन मांगता है कि पिछले तेरह साल की इसकी प्रॉपर्टी चेन क्लियर चाहिए। अगर इस पे कोई विवाद निकल गया तो भूल जाओ, सत्तर लाख तो छोड़ो, मैं सात रुपए भी नहीं दूंगा। तो अभी हम अपना ही काम कर रहे हैं, ठीक है, आप समझ गए बात को। अभी हमने बस बयाना दिया है, अगर प्रॉपर्टी में डिस्प्यूट निकल गया तो वो जो साढ़े सत्ताईस लाख रुपए मैंने सामने वाले को दिए हैं वो मेरे को वापस कोर्ट दिलवाएगा, उसकी आप टेंशन मत लो, ठीक है जी। अब बैंक का भी कोई काम नहीं चल रहा। अब हम निकलवाने गए हैं एनओसी। ये कहां से निकलेगी जी? ये भी तहसील से निकलेगी, ठीक है। जो भी आपके शहर में तहसील है, तहसीलदार जहां बैठता है वहां पे, मतलब तहसीलदार के पास तो नहीं होती, तहसील में जो ऑफिस होता है वहां से एनओसी निकलती है। एनओसी के दिन क्या होएगा, एक आ, क्या बोलते हैं, कैमरे में फोटो होएगी, एक बायर की होएगी और सेलर की होएगी, दोनों की साथ में नहीं होएगी, अलग अलग होएगी, ठीक है जी। मतलब बायर की अलग फोटो खींची जाएगी, सेलर की अलग फोटो खींची जाएगी। एनओसी का मतलब यह है कि अब वो जो प्रॉपर्टी थी उसके 50, जैसे ये फोटो हो गई ना, तो 50% जो मालिकाना हक है, जो ओनरशिप है, वो अब बायर के पास आ चुकी है। हालांकि अभी तक बायर ने सिर्फ 25% ही पेमेंट दी है, लेकिन प्रॉपर्टी का 50% मालिक अब बायर भी बन चुका है। यानी अब प्रॉपर्टी एक तरह से कायदे से बायर के नाम भी है और सेलर के नाम भी है, दोनों के नाम 50-50% है। जब एनओसी आपने ये कर दी, फोटो खींच गई, दो एक दिन के अंदर अंदर एनओसी का डॉक्यूमेंट आपके पास आ जाएगा। अब काम आता है बैंक का। अब आप अपने बैंक को बोलोगे, जिस भी बैंक से आपने लिया, आईसीआईसीआई, एसबीआई, जिससे भी आपने अप्लाई किया है, अब आप अपने बैंक को कहोगे कि जी एनओसी आ चुकी है, ये एनओसी का डॉक्यूमेंट पकड़ो। बैंक कहेगा बहुत अच्छी बात है। बैंक अपने लॉयर को कहेगा कि ये एनओसी का डॉक्यूमेंट पकड़ो और इसकी पूरी की पूरी पिछले तेरह साल की प्रॉपर्टी चेन वेरीफाई करो कि क्या प्रॉपर्टी पे कोई डिस्प्यूट तो नहीं है, कोई दो भाइयों की लड़ाई तो नहीं है, प्रॉपर्टी नीट एंड क्लीन है या नहीं है। लॉयर कहेगा ठीक है जी, एक दिन का काम किया, मैं शाम को बता दूंगा। लॉयर बैंक आपको कहेगा कि जी लॉयर को तीन से चार हज़ार रुपये की, जो भी बैंक टू बैंक डिपेंड करता है, अमूमन इतनी फीस होती है। बैंक आपको लॉयर का वो गूगल पे नंबर दे देगा और कहेगा कि ये फीस लॉयर को दे दो। तो बस ये छोटी सी फीस होती है, ये आपको लॉयर को दे देनी है। लॉयर शाम तक आपको बता देगा कि प्रॉपर्टी एकदम क्लीन है। बैंक कहेगा बहुत अच्छी बात है, क्लीन है तो हम तो तैयार बैठे हैं आपको सत्तर लाख रुपए देने के लिए, हम तो इसी चीज़ का इंतजार कर रहे थे कि भी एनओसी क्लीन आ जाए। ठीक है, एनओसी आ गई, बहुत अच्छी बात है। फिर काम आता है वैल्यूएटर का। अब वैल्यूएटर क्या काम करता है, बैंक कहेगा जी दो हज़ार रुपये की फीस और दे दो, दो या तीन हज़ार रुपये की, ये वैल्यूएटर को देनी है, कोई बात नहीं, इसका भी गूगल पे नंबर दे दो, हम इसको भी फीस दे देते हैं। ये क्या कहेगा, ये कहेगा अब जहां पे आप घर खरीद रहे हो ये उस घर पे विजिट करेगा, जहां पे प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हो उधर विजिट करेगा। ये वहां जाके देखेगा कि कस्टमर तो कह रहा है कि जी एक करोड़ दस लाख रुपए का ये घर या प्लॉट जो भी आप खरीद रहे हो ये है, लेकिन भाई बैंक को भी तो पता होना चाहिए ना, पता लगे कि आप तो कह रहे हो एक करोड़ दस लाख रुपए का है और कायदे से उसकी मार्केट वैल्यू सिर्फ चालीस लाख रुपए ही हो और आप बैंक से लोन ले लो सत्तर लाख रुपए का, कल को आप खुद ही गायब हो जाओ, भाई चालीस लाख रुपए के पीछे बैंक सत्तर लाख रुपए का लोन तो देगा नहीं। तो वैल्यूएटर जाएगा, देखेगा कि हाँ ठीक कह रहा है कस्टमर, एक करोड़ दस लाख की प्रॉपर्टी तो है, तो वैल्यूएटर ओके कर देगा, तो बैंक और खुश हो जाएगा कि ठीक है जी बिल्कुल, अब तो हमारा सारा प्रोसेस रेडी है, सत्तर लाख रुपए आप अपना रजिस्ट्री की तैयारी करो। अब यहां से जैसे ही बैंक हरी झंडी देगा, आप बैंक को कहोगे कि ठीक है सारा काम मेरा हो गया। अब आप बैंक को डेट बताओगे। अब जैसे मान लो आप कहोगे कि जी अगले महीने की बीस तारीख को या इसी महीने की बीस तारीख को, जब भी आपका मन हो, बायर और सेलर और ब्रोकर तीनों मिलकर डिसाइड कर लो कि जी अब रजिस्ट्री कौन सी तारीख को करवानी है। एनओसी तो अब तो क्योंकि सेलर को भी डर लगने लग गया ना, अभी पचास परसेंट प्रॉपर्टी चलेगी, पैसा तो मेरे पास सिर्फ पच्चीस परसेंट आया है, अब थोड़ा थोड़ा सेलर को डर लगने लगा है, वो चाहता है कि रजिस्ट्री जल्द से जल्द हो जाए। तो कोई दिक्कत नहीं, आप बैंक को बता देना, दो चार दिन पहले बता देना कि जी इस तारीख को हम रजिस्ट्री करवाएंगे। बैंक कहेगा ठीक है कराओ रजिस्ट्री, बहुत अच्छी बात है। जिस दिन रजिस्ट्री बैंक बता देगा कि ठीक है इस दिन करा लो, उस दिन जिस दिन रजिस्ट्री होएगी, अब सारे के सारे फिर तहसील पहुंचो रजिस्ट्री वाले दिन। उस दिन क्या होएगा, सबकी इकट्ठी फोटो होएगी, एक आपकी फोटो होएगी, बगल में बेचने वाला खड़ा होएगा, बगल में दो विटनेस खड़े होंगे, दो गवाह खड़े होंगे, ये ब्रोकर अपने ही बंदे खड़े कर लेते हैं, इन सब की एक ग्रुप फोटो होएगी। इसका मतलब यह है कि रजिस्ट्री हो गई, सेलर ने जो है खरीदने वाले को प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी है। ठीक है जी, ये रजिस्ट्री जिस दिन हो जाएगी, 40 लाख रुपए में से आप साढ़े सत्ताईस लाख रुपए तो दे चुके हो। सुबह सुबह जिस दिन रजिस्ट्री होगी उससे पहले ही बचे हुए पैसे गिनवा देना, यानी अपने पल्ले के 40 लाख रुपए तो पूरे कर दो। साथ में जैसे ही ये फोटो वोटो हो जाएगी, जैसी ही फोटो हो जाएगी इसका प्रिंट निकल के आएगा, वो प्रिंट पूरा का पूरा रजिस्ट्री पे लिखा होगा कि मकान नंबर फलाना फलाना, ये सब कुछ सब कुछ, बेचने वाले का नाम, खरीदने वाले का नाम, इससे पहले वाले डॉक्यूमेंट भी होंगे कि आपसे पहले प्रॉपर्टी किसके पास थी, ये पूरे डॉक्यूमेंट रजिस्ट्री के हो जाएंगे। ये तहसीलदार के पास जाएंगे, तहसीलदार इस पर स्टैंप मारेगा, अपनी साइन करेगा और आपकी रजिस्ट्री कंप्लीट हो गई। जैसे ही ये डॉक्यूमेंट आप बैंक वाले को दिखाओगे, बैंक वाला वहीं खड़ा होता है 70 लाख रुपए का चेक लेके आपके बैंक का, मान लो आपने sbi से अप्लाई किया तो sbi वाला एक डीडी लेके कह लो या चेक लेके खड़ा होता है, वो 70 लाख रुपए का कि जी अब ये रजिस्ट्री हो चुकी है, और बैंक वाला आपको चेक नहीं देगा, आपको तो वो हाथ में भी नहीं पकड़ने देगा, जिसने प्रॉपर्टी बेची है, जो सेलर है, उसके हाथ में ये चेक पकड़ाएगा, लो जी आपका 70 लाख रुपए का चेक मेरे कस्टमर के नाम हो चुकी है। मतलब उस वो जब तक बैंक सेटिस्फाइड नहीं होता ना तब तक बैंक पैसे नहीं देता। बैंक कहेगा पहले रजिस्ट्री कराओ, फोटो फोटो कराओ। अब ये सब कुछ विश्वास पे चलता है, ठीक है, ऐसा नहीं हो अब आप एक कई लोग कहेंगे कि फिर सेलर, सेलर फोटो ही क्यों कराएगा, सेलर साइन ही क्यों करेगा रजिस्ट्री के ऊपर। अरे सब होता है, ब्रोकर बीच में इसीलिए तो होते हैं। ब्रोकर कहता है हम बैठे ना, हम बैठे ना, लेकिन ब्रोकर पे इतना विश्वास भी मत किया करो, वो बैठे के बैठे रह जाते हैं। अपने अपने आप सारे के साथ काम करो, थोड़ा बहुत विश्वास करना पड़ता है, लेकिन ऐसे आंख बंद करके भी विश्वास नहीं करना चाहिए, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ हो जाएगी और बैंक ने आपको पैसे दे दिए। अब यहाँ से सेलर का काम खत्म, सेलर का रोल खत्म, सेलर को करो टाटा बाय बाय। उसके बाद जो अगला स्टेप होता है ना, ये जगह खत्म हो गई, यहाँ लिख देता हूँ। अब रजिस्ट्री हो चुकी है, उसके एक हफ्ते के बाद नेक्स्ट स्टेप होता है चेंज ऑफ ओनरशिप का, ठीक है जी। इसमें क्या होता है कि मान लो रमेश के नाम पे प्रॉपर्टी थी और सुरेश ने खरीदी है, ठीक है जी। अब रमेश का तो काम खत्म हो गया, लेकिन प्रॉपर्टी अभी भी तो रमेश के नाम पे ही है। अब चेंज ऑफ ओनरशिप में फिर तहसील जाएंगे, एप्लीकेशन देंगे कि ये रजिस्ट्री की कॉपी है, ये रमेश से सुरेश के नाम ट्रांसफर हो गई है। अब सिर्फ सुरेश को साइन करने हैं चेंज ऑफ ओनरशिप में, सुरेश साइन मार देगा, प्रॉपर्टी जो है एक हफ्ते के अंदर अंदर अब रमेश से ट्रांसफर होकर सुरेश के नाम पे आ जाएगी। जब सारे काम हो गए, अब बैंक वाला कहेगा मेरा एक लास्ट काम बचा है, प्लीज पीटीएम कर दो। पीटीएम यानी परमिशन दे दो, परमिशन टू मॉर्टगेज। मॉर्टगेज का मतलब क्या है? मॉर्टगेज एक बैंकिंग टर्म है जिसे इंग्लिश में तो हम मॉर्टगेज बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं कि गिरवी। क्या मतलब है इसका? बैंक कहता है कि आप प्रॉपर्टी होगी आपकी ट्रांसफर, 70 लाख रुपए मैंने दे दिए, अब इस प्रॉपर्टी के ऊपर, ये जो आपने प्यारी सी प्रॉपर्टी खरीदी है, इसके ऊपर मान लो sbi से खरीदी है, तो sbi कहेगा इसके ऊपर एक चार्ज क्रिएट कर दो जिसे हम अंग्रेजी में मॉर्टगेज कहते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये प्रॉपर्टी आप तहसील में जाके कह रहे हो इसके ऊपर मॉर्टगेज का चार्ज लगा दो sbi के फेवर में। इसका मतलब है हिंदी में साधारण भाषा में कि ये प्रॉपर्टी sbi के पास गिरवी है, कब तक? जब तक मैं 70 लाख रुपए का sbi का लोन नहीं उतार देता, ठीक है जी। तो इसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं कि प्रॉपर्टी is मॉर्टगेज्ड, मतलब प्रॉपर्टी गिरवी है sbi के पास जब तक मेरा पूरा का पूरा कर्जा मैं sbi का नहीं उतार देता।
जिस दिन पूरा कर्जा उतार दूंगा sbi से मैं एनओसी लूंगा, यानी sbi से अब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लूंगा कि भाई मैंने पूरा कर्जा उतार दिया। ये एनओसी मैं तहसील में दूंगा और तहसील से अपनी प्रॉपर्टी से ये पीटीएम का जो चार्ज है यानी परमिशन टू मॉर्टगेज का, ये उतरवा लूंगा। फिर कंप्लीट और संपूर्ण रूप से वो जो प्रॉपर्टी है वो मेरी हो जाएगी, बैंक का भी रोल खत्म हो जाएगा। ठीक है जी, तो इसे हम मॉर्टगेज बोलते हैं। मतलब जब हम घर खरीदते हैं, मतलब अगर हम हाउस, home loan, प्रॉपर्टी कुछ भी खरीदते हैं, उस पर जो चार्ज क्रिएट होता है मॉर्टगेज होता है। अगली जब मैं वीडियो आपको बताऊंगा वो हम व्हीकल लोन के ऊपर डिस्कशन करेंगे, ठीक है, कार लोन, बाइक लोन, ये सारी चीजें, उसके ऊपर जो चार्ज होता है उसे हम हाइपोथिकेशन बोलते हैं। ठीक है, ऐसे ही गोल्ड लोन जब लेते हैं उसके ऊपर जो चार्ज होता है उसे हम प्लेज बोलते हैं। अभी कंफ्यूज मत हो, छोड़ो सारे को छोड़ो, अंग्रेजी मतलब मॉर्टगेज है, सबका मतलब यही होता है कि चीज गिरवी है। कब तक गिरवी है? जब तक हम बैंक का लोन नहीं उतार देंगे। तो पहली चीज जो हमने इसमें समझी, ये मोटा मोटा समझा कि कैसे बैंक से लोन चल रहा है, साथ साथ हमने ये समझा कि कैसे प्रॉपर्टी का पूरा का पूरा चक्का चलता है, कि कैसे प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री होती है। उम्मीद करता हूं कि ये बहुत इंफॉर्मेटिव आपको लग रहा होगा। ठीक है जी, चलो अब आगे चलते हैं, कुछ एक और बातें हम डिस्कशन करते हैं home loan से जुड़ी हुई। ठीक है, अब एक कंसेप्ट आता है एलटीवी का, यानी लोन टू वैल्यू का। जैसे मान लो अमूमन बैंक क्या बोलते हैं, बैंक बोलते हैं कि अगर जो आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो उसकी वैल्यू अगर जीरो से लेकर के तीस लाख रुपए के बीच में है, ठीक है, मान लो जो आप घर खरीद रहे हो, मान लो वो तीस लाख रुपए का घर है और आप चाहते हो कि मैं लोन लेना चाहता हूं, तो बैंक बोलता है ऐसे केस में नब्बे परसेंट तो हम लोन दे देंगे, लेकिन दस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। मान लो तीस लाख का लोन है तो बैंक कहेगा सत्ताईस लाख तो मैं लोन दे दूंगा, लेकिन तीन लाख रुपए आपको प्रॉपर्टी के लिए डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। ऐसे ही बैंक बोलते हैं कि अगर आप घर जो खरीदे हो उसकी वैल्यू तीस लाख से लेके पिचहत्तर लाख के बीच में है ना, तो इस केस में अस्सी परसेंट तो मैं लोन दे दूंगा, लेकिन बीस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। मेरे को थोड़ा थोड़ा रिस्क लग रहा है, प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ती जा रही है ना। तो ऐसे ही मान लो अगर आपका घर साठ लाख का है तो अड़तालीस लाख रुपए तो बैंक लोन दे देगा, बारह लाख रुपए आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। बैंक बोलता है अगर आपके घर की वैल्यू जो आप खरीदना चाहते हो उसकी वैल्यू अगर पिचहत्तर लाख से ऊपर है तो भाई मेरे को अब थोड़ा ज्यादा डर लग रहा है, मैं सिर्फ पिचहत्तर परसेंट ही लोन दूंगा, पच्चीस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। मान लो अगर वन सी आर का की प्रॉपर्टी है तो बैंक कहेगा पिचहत्तर लाख मैं लोन दे दूंगा, पच्चीस लाख आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। तो ये एक एलटीवी का कंसेप्ट है कि कितना लोन है उसके अगेंस्ट बैंक, मतलब कितनी वैल्यू है उसके अगेंस्ट बैंक कितना लोन देगा। तो ये भी बहुत जरूरी कंसेप्ट हो जाता है। एक चीज आती है rate of interest की। अब दो प्रकार के rate of interest bank offer करते हैं home loan में। एक होते हैं fixed rate of interest, एक होते हैं floating rate of interest. जैसे मान लो अगर आज एग्जांपल ले लो, home loan का rate of interest nine percent चल रहा है, ठीक है जी। आप कहते हो कि जी मैं floating rate of interest पे home loan लूंगा, तो नाइन परसेंट चल रहा है। अब कल को हो सकता है दो महीने बाद, छह महीने बाद rate of interest बढ़ के दस परसेंट कर देता है बैंक, तो आपका भी home loan का rate of interest दस परसेंट हो गया। मान लो जब नौ परसेंट था तो मान लो किसी की किश्त पचास हजार रुपये महीने ही कटती थी, लेकिन अब दस परसेंट हो गया तो आपकी भी किश्त बढ़ के बावन हजार, तिरपन हजार जो भी बनेगी वो हो जाएगी।
ऐसे ही मान लो rate of interest घट के आठ परसेंट हो गया तो आपका भी Home loan का rate of interest घट जाएगा, आपकी भी किस्त घट के अड़तालीस हज़ार, सैंतालीस हज़ार जो भी बनेगी वो घट जाएगी। लेकिन अगर आप कहते हो मैं नाइन परसेंट पे लूंगा, ठीक है, फिक्स्ड लूंगा, तो कल को मान लो आप थर्टी ईयर्स के लिए Home loan लेते हो, तो कल को चाहे rate of interest बढ़े मार्केट में, चाहे घटे, आपका बैंक बढ़ाए आपका बैंक घटाए, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका Home loan नाइन परसेंट के हिसाब से ही चलता रहेगा, ठीक है जी। तो ये एक कंसेप्ट होता है फिक्स्ड और floating rate of interest का, ठीक है जी। अब एक सवाल और आता है, बहुत से लोग बोलते हैं सर मेरी सैलरी तीस हज़ार है, मेरी सैलरी चालीस हज़ार है, मेरी सैलरी पचास लाख है, पचास हज़ार है, कोई कहेगा मेरी सैलरी लाख है, ये कहेगा मुझे मैक्सिमम कितना Home loan मिलेगा, ये कहेगा मुझे कितना मिलेगा, मुझे कितना मिलेगा। इसका सिंपल सा कंसेप्ट है, जो भी आपकी सैलरी है ना, सैलरी इंटू में सिक्सटी कर लो, मैक्सिमम आप उतने Home loan के लिए एलिजिबल हो। इसका एक सिंपल सा थंब रूल ये है, ठीक है। एक और चीज़ आती है भी Home loan है, ठीक है, rate of interest तो है ही है, इसके अलावा Home loan के और क्या क्या खर्चे हैं। देखो पहला खर्चा है प्रोसेसिंग फीस का। जैसे मान लो मैं Home loan ले रहा हूं, सपोज जैसे हमारे केस में हमने सत्तर लाख का Home loan लिया, ठीक है, तो प्रोसेसिंग फीस अमूमन Home loan की zero point three zero percent से zero point four zero percent इतनी ही लगती है। मान लो सत्तर लाख का लोन है तो सात ही इक्कीस, तो इक्कीस हजार रुपए से लेकर के सात चौक अट्ठाईस हजार रुपए तक ही आपकी प्रोसेसिंग फीस लगेगी अगर सत्तर लाख का लोन है, इससे ज्यादा नहीं लगेगी। कुछ कुछ बैंक तो ऐसे हैं zero point one zero percent पे भी Home loan की प्रोसेसिंग फीस पे लोन डिसबर्स कर देते हैं। मतलब ये आप पर्सनल लोन की तरह मत लेना कि जैसे पर्सनल लोन में तो one percent, one point five percent भी प्रोसेसिंग फीस जिसे हम फाइल चार्ज बोलते हैं वो लेते हैं, इतना मत सोचना, बैंक वाले कई कई बार पागल बहुत बनाते हैं कस्टमर का। तो बस इतनी ही Home loan की प्रोसेसिंग फीस है, इससे ज़्यादा आपको देने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा एक लॉयर को हमने तीन से चार हज़ार रुपये दिए थे, एक वैल्यूएटर को हमने दो से तीन हज़ार रुपये दिए थे, ये आपके छोटे मोटे दो खर्चे रहेंगे। एक Home loan इंश्योरेंस बैंक बोलते हैं। देखो मेरा ये मानना है कि ये लेना भी चाहिए। जैसे होता क्या है, जैसे मान लो मैं Home loan लेता हूँ, मान लो मैंने, चलो किसी का भी एग्जांपल ले लो कि सत्तर लाख रुपए का किसी ने भी XY जेड किसी ने भी Home loan लिया, ठीक है जी। अब मान लो पूरी की पूरी फैमिली इसी व्यक्ति के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है, लेकिन अगर कल को इसे कुछ हो गया और इसने इंश्योरेंस भी नहीं ले रखा, अब फैमिली किस्त कहाँ से भरेगी बचे हुए घर की, नहीं भर सकती, तो बैंक वाले क्या कहेंगे, चलो जी अब केस लगेगा, लीगल आएगा, सब कुछ आएगा, सेक्शन वन थर्टी एट भेजेगा, है ना, फिर उसके अलावा क्या बोलते हैं एल आर एन नोटिस भेज देगा, डी एल एन नोटिस भेज देगा, ठीक है। तो ये भेज करके आपको ये कहेगा कि घर का ऑक्शन करेंगे हम, घर खाली करो। अब फैमिली किस्त भर नहीं सकती तो फैमिली मजबूर हो जाती है। यही अगर मान लो इसके पास सत्तर लाख रुपए का एक लाइफ इंश्योरेंस होता, भाई अगर मान लो भगवान ना करे इसे कुछ हो जाता, सीधा इंश्योरेंस कंपनी इसके परिवार को मतलब बैंक के साथ टाइप हो जाता, बैंक के सीधा सत्तर लाख रुपए देती और आपके जो भी घर होता वो फैमिली के नाम पे हो जाता। तो इंश्योरेंस लेना बहुत ज़रूरी है। अगर तो देखो मान लो एक ही बंदा है और पूरी फैमिली उसके ऊपर डिपेंडेंट है, तब तो बहुत ज़रूरी है। पता लगे घर में चार लोग हैं, चारों ही सरकारी नौकरी कर रहे हैं, एक को अगर कुछ हो भी गया तो इनकी लाइफ को कोई फर्क ही नहीं पड़ता, तो उस केस में आप क्या भी सकते हो कि डजेंट मैटर, मेरे को नहीं चाहिए इंश्योरेंस, ठीक है। लेकिन बैंक कंपेल करेगा आपको कि आपको एक इंश्योरेंस लेना ही पड़ेगा। हाँ ये चीज़ है, कई बार लोगों ने पहले से ही खुद के लिए एक करोड़ का टर्म प्लान ले रखा होता है, तो फिर बैंक फिर भी बैंक बोलता है कि जी क्रॉस सेलिंग हम करेंगे, हमारे से एक और लेना पड़ेगा, तो उस केस में ऐसा ज़रूरी नहीं होता, आप बैंक से नेगोशिएट स्टार्टिंग में ही कर लो, अपना पलड़ा स्टार्टिंग में वो रखो, तो कोई ज़रूरी नहीं होता कि अलग से लेना। आप ये भी कह सकते हो कि मेरे पास ऑलरेडी एक करोड़ का टर्म इंश्योरेंस है पड़ा, आप इसे को ही साथ में चला लो, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब कुछ चीज़ें आती है कि मान लो अगर कोई सैलरीड क्लास है, मान लो कोई कोई खुद का खुद जॉब करता है कहीं पे, उस केस में उसके लिए Home loan के क्या कंसेप्ट है, ठीक है। पहली चीज़ तो home loan maximum thirty years के लिए मिलता है। वुमेन जो बोरोवर्स होती हैं उनको कई बार कुछ कुछ bank zero point five percent concession दे देते हैं, अधिकतर गवर्नमेंट बैंक्स देते हैं, प्राइवेट नहीं देते, ठीक है जी। मिनिमम एज इक्कीस साल होनी चाहिए अगर आप Home loan लेना चाहते हो, और मैक्सिमम सत्तर साल होनी चाहिए जब आप Home loan के लिए अप्लाई, ऐसा नहीं कि आप इकहत्तर साल के हो गए और आप Home loan के लिए अप्लाई करना चाहते हो, नहीं मिलेगा, ठीक है जी। बाकी प्रोसेसिंग फीस मैंने बता दी, सैलरी का सिक्सटी टाइम्स मिलता है बाकी, ठीक है जी। ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें। अगर कोई सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद का बिजनेस करता है, अब हो सकता है वो प्रोपराइटर हो, हो सकता है कि वो पार्टनरशिप फर्म हो, हो सकता है किसी कंपनी का डायरेक्टर हो, जो भी हो, बट ज़रूरी ये है कि जिस भी बिजनेस को वो कर रहा है पिछले तीन साल से सेम बिजनेस को कर रहा होना चाहिए, तभी बैंक उसके बिजनेस को ट्रस्ट करके उसे Home loan देगा, ठीक है जी। बिजनेस के लिए मिनिमम एज अठारह साल है, इक्कीस साल नहीं है। सैलरीड के लिए इक्कीस साल है, बिजनेस के लिए मिनिमम एज अठारह साल है। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए अगर कोई Home loan लेना चाहता है, कोई सरकारी नौकरी कर रहा है, तो अच्छी चीज़ ये है कि प्रोसेसिंग फीस ज़ीरो ही हो जाती है अधिकतर बैंकों में, सरकारी में तो ज़ीरो ही हो जाती है, जैसे zero point four zero percent ये सब चीज़ें, ये कुछ भी नहीं लगता, एकदम ज़ीरो ही हो जाती है फीस, ठीक है। तो ये कुछ एक पॉइंट थे। एक पॉइंट और आ जाता है Home loan में, ये भी आप समझ लो, इसको हम बैंक में ना बीटी बीटी बहुत बोलते हैं, ठीक है, इसे हम बैलेंस ऑफ ट्रांसफर वैसे बोलते हैं, पर बैंक में हम अपनी लैंग्वेज में नॉर्मल यही बोलते हैं, भी बीटी का केस है, बीटी का केस है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, मान लो आपने एसबीआई से Home loan ले लिया, ठीक है जी, लेट सपोज नाइन परसेंट पे ले लिया, छः महीने बाद आपको पता लगा कि आईसीआईसीआई बैंक तो जी आठ परसेंट पे Home loan दे रहा है। अब आप एसबीआई को कहोगे यार आपने तो बहुत अच्छा खासा लूट लिया मेरे को एक साल में। अब आप आईसीआईसीआई बैंक को अप्रोच करोगे, आप कहोगे कि मेरे को बीटी करवानी है, मतलब बीटी यानी बैलेंस ऑफ ट्रांसफर करवाना है, सत्तर लाख का लोन है, एक साल के बाद मान के चलता हूं कि सतासठ लाख का लोन हमारा बचा हुआ है, ठीक है जी। तो आईसीआईसीआई बैंक कहेगा बहुत अच्छी बात है कराओ, आईसीआईसीआई बैंक सतासठ लाख रुपए आपके बिहाफ पे एसबीआई को दे देगा और आपका लोन यहां से क्लोज कर लेगा, लोन आपका ट्रांसफर कर लेगा आईसीआईसीआई बैंक में, तो यहां पे हमारे पास एट परसेंट पे लोन ट्रांसफर हो जाएगा। फीस क्या लगेगी, सिर्फ वही प्रोसेसिंग फीस लगेगी zero point three zero percent, zero point four zero percent, जो भी मौके पे चल रही होगी, बस आज की डेट में इतनी ही लगती है, ठीक है जी। तो ये बस फीस आपको देनी है और आपका लोन जो है फटाक से एसबीआई से शिफ्ट होकर आईसीआईसीआई में आ जाएगा। तो इसे हम बोलते हैं कि जब एक बैंक से लोन को हम Home loan को दूसरे बैंक में ट्रांसफर करते हैं तो इसे बीटी यानी बैलेंस ऑफ ट्रांसफर बोलते हैं। एक और कंसेप्ट आता है Home loan में टॉपअप का। टॉपअप क्या है, मान लो मैंने सत्तर लाख का लोन लिया, मैंने बना बनाया घर भी ले लिया, अब मान लो मेरे को थोड़े टाइम बाद पता लगा कि यार थर्ड फ्लोर पे ना थोड़ा और काम करवा लेते हैं, मतलब कारपेंटर वगैरह का थोड़ा और अच्छा कर लेते हैं, भाई दस बारह लाख रुपए का और खर्चा आएगा, लेकिन पैसे तो है नहीं, ये लोन पहले ही चल रहा है। अब मैं बैंक को कहूँगा जी दस बारह लाख रुपए और चाहिए, तो बैंक कहेगा अच्छा पहले ही लोन चल रहा है, लोन के ऊपर एक और लोन चाहिए। तो जब लोन के ऊपर एक और लोन चाहिए होता है तो उसे हम बोलते हैं लोन टॉपअप, ठीक है। तो हमारे केस में Home loan है तो हम इसे बोलेंगे Home loan top up, loan के ऊपर लोन, ठीक है। मान लो अगर ये नाइन परसेंट पे चल रहा था तो इसका rate of interest point five percent थोड़ा सा या कहीं बैंक एक परसेंट ज़्यादा लगा लेते हैं तो ये साढ़े नौ या दस परसेंट पे मेरे को मिल जाएगा। तो जब लोन के ऊपर लोन लेते हैं तो हम उसे Home loan टॉपअप बोल देते हैं, ठीक है।
एक और चीज़ है, ठीक है, ये और समझ लो, चलो जब इनिशियली होता क्या है, 30 इयर्स के लिए home loan लिया मान लो मैंने, ठीक है, एक तरफ मैं मान के चलता हूँ कि मैंने 15 इयर्स के लिए home loan लिया, मैक्सिमम तो 30 इयर्स के लिए ही मिलता है। अगर मैं जितना ज़्यादा समय रखूंगा ना, मान लो किसी की पचास हज़ार रुपये की किश्त कट रही है और उसने 30 साल के लिए लोन लिया, तो ये पकड़ के चलो शुरुआत में ब्याज चुकाने में और प्रिंसिपल चुकाने में, ठीक है जी, पचास हज़ार में से लगभग सैंतालीस हज़ार रुपये तो उसका ब्याज चुकाने में चला जाएगा और तीन हज़ार रुपये ही उसका सिर्फ मूलधन कम होएगा। यही अगर मैं समय कम कर देता हूँ ना, तो ये आराम से ये पकड़ के चलो कि पैंतीस एक हज़ार रुपये इसका ब्याज चुकाने में चला जाएगा और पंद्रह हज़ार रुपये उसका मूलधन चुकाने में जाएगा। तो मतलब जितना लंबे समय के लिए मैं लूंगा ना, मतलब मान लो कोई बंदा पचास हज़ार रुपये की किश्त भर रहा है, लेकिन उस मान लो सत्तर लाख का लोन है, पचास हज़ार रुपये की किश्त भरी जिसमें से सैंतालीस हज़ार रुपये तो ब्याज चुकाने में ही चला गया, सिर्फ तीन हज़ार रुपये ही प्रिंसिपल कम हुआ, यानी सत्तर हज़ार में से तो हालांकि मैंने पचास हज़ार की किश्त भरी है लेकिन मूलधन सिर्फ तीन हज़ार रुपये ही कम हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि थर्टी ईयर्स के लिए हमें लोन नहीं लेना चाहिए। बेस्ट जो टेन्योर होता है ना वो फिफ्टीन ईयर्स का बेस्ट टेन्योर होता है अगर आप home loan लेना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप बैंक का वो देखोगे ना ग्राफ, ठीक है, कि मान लो आप EMI दे रहे हो तो EMI ग्राफ अगर मैं आपको समझाऊं तो ये कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है, कि स्टार्टिंग ऑफ the tenure में तो ब्याज बहुत ज़्यादा बैंक चार्ज करता है, ये इंटरेस्ट है, और जो मूलधन है वो ना के बराबर ही चार्ज करता है, ये प्रिंसिपल है। जब लोन आधा खत्म हो जाता है फिर धीरे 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 आपका ये ब्याज बढ़ता है और इंटरेस्ट वाला जो पार्ट है ये घटता है। मतलब शुरुआत में बैंक का पूरा फोकस होता है कि ब्याज ज़्यादा वसूला जाए और मूलधन कम वसूला जाए, तो इसीलिए ये बेस्ट रहता है कि समय को कम कर लो, मतलब जितना जल्दी कम समय रखोगे ना भाई, तीस साल के लिए home loan मतलब पंद्रह साल के लिए home loan ही ले लो, ठीक है। तो ये कुछ एक चीज़ें थी home loan से जुड़ी हुई सारी की सारी, और उम्मीद करता हूं मैंने अपनी तरफ से बेस्ट आपको ये सेशन दिया home loan के ऊपर, ठीक है। अब अगले सेशन में हम डिस्कशन करेंगे व्हीकल लोन के ऊपर, ठीक है, जिसके अंदर हम क्या-क्या कवर करेंगे, अपना कार लोन भी कवर कर लेंगे, बाइक लोन भी कवर कर लेंगे, यानी व्हीकल से रिलेटेड जो भी सारी की सारी चीज़ें होंगी ये सब कुछ मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा कि उसमें हाइपोथिकेशन का क्या कंसेप्ट होता है, बैंक की आरसी के पीछे हाइपोथिकेटेड टू बैंक का नाम लिखा होता है उसका क्या कंसेप्ट होता है, तो वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। तो अगले में हम, अ, व्हीकल लोन के ऊपर फिर डिस्कशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है।